हे गाइस, क्या आप लोगों ने सोचा है कि 50 साल तक हर दिन एक slate pencil खाने से हमें क्या हो सकता है, क्या हमें प्रॉब्लम हो सकती है, क्या क्या हमारे साथ हो सकता है और क्या इसको खाने से हमें हेल्थ इश्यूज होंगे, वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और क्या इससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को पूरी लास्ट तक देखना, थोड़ी सी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को पूरी लास्ट तक देखना। और अगर आप इस चैनल पर नए हो, अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके रख दो। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख दो। तो चलिए आपको बताते हैं कि अगर आप हर दिन एक slate pencil खाओगे तो आपके साथ क्या हो सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आप एक दिन में सिर्फ एक ही slate pencil खाते हो तो आपको क्या होगा। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप एक दिन में सिर्फ एक ही slate pencil खाते हो, इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको इसका टेस्ट भी थोड़ा अजीब लगने लगेगा, कुछ लोगों को ये टेस्टी लगने लगेगी और इसको और ज़्यादा खाने का मन करेगा, और कुछ लोगों को ये अच्छी नहीं लगेगी और कुछ लोगों का मन बिल्कुल भी नहीं करेगा इसको खाने के बाद। इससे आपके मुंह में एक अलग सा टेस्ट आएगा। अगर आप लोगों को आयरन की कमी होगी या कैल्शियम की कमी होगी तो ये आपको टेस्टी लगेगी फर्स्ट टाइम खाने पर, अदरवाइज आपको ये बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेगी। तो अगर आप एक दिन में सिर्फ एक slate pencil खाते हो तो आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अगर आप 10 दिनों तक एक slate pencil खाते हो डेली तो आपको इससे थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कि आप लोगों को खाने में टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा, खाने का टेस्ट बिल्कुल अजीब लगेगा और आप लोगों का जो ये slate pencil खाने का मन है वो बहुत ज़्यादा करेगा, हद से ज़्यादा करेगा और पेट में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। थोड़ी बहुत एसिडिटी की प्रॉब्लम आपको हो सकती है, अदरवाइज इससे और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर आप एक साल तक ये slate pencil खाते हो तो इससे आपको ना प्रॉब्लम होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि अगर आप हर दिन एक slate pencil खाते हो तो ये आपके बॉडी में ऐसे ही जमता रहेगा, कुछ बाहर निकलता रहेगा और कुछ ऐसे ही जमता रहेगा, जिससे आपको किडनी स्टोन होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं, ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं कि आप लोगों को इससे किडनी स्टोन हो सकता है। और अगर आप इसको ऐसे ही खाते रहोगे तो आपके डाइजेशन में बहुत बड़ी प्रॉब्लम आएगी, आपको डाइजेशन प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ेगी, आप लोगों का डाइजेशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगा, जिसकी वजह से आप लोगों को एसिडिटी, गैस्ट्रिक और आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोरी महसूस होने लग जाएगी, आपके शरीर में कुछ भी नहीं लगेगा, कुछ भी खाया पिया नहीं लगेगा। तो ये इससे आपको प्रॉब्लम होगी और इससे आपको इन्फेक्शन होने के चांसेस हो सकते हैं। और जब आप इसको 10 सालों तक खाओगे ना तो आपकी ना इससे बहुत बुरी हालत हो जाएगी। कुछ लोगों का कहना है कि वो पिछले 10 सालों से या 20 सालों से ये सब खा रहे हैं लेकिन उनको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ऐसा बहुत कम लोगों के साथ होता है कि उनको प्रॉब्लम ना हो, लेकिन मैक्सिमम लोग ऐसे हैं जिनको प्रॉब्लम होती है और 100% होती ही होती है। और उनको प्रॉब्लम होती है सबसे बड़ी और जो मेन प्रॉब्लम है वो है इससे इन्फेक्शन होना। मैं आप लोगों को एक स्टोरी बताता हूँ। एक लड़की है, एक गांव की लड़की है, तो वो कुछ 3 या 4 सालों से slate pencil खा रही थी और उसको अपने शरीर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं लग रही थी। वो हर दिन खाती जा रही थी slate pencil, भर भर के खा रही थी। तो एक टाइम ऐसा आ गया कि उस लड़की को अपने शरीर में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी भी महसूस होने लगी और वो थोड़ी थोड़ी करके बीमार रहने लगी। ऐसा करते करते बहुत टाइम हो गया था और जब वो बहुत ज़्यादा बीमार हो गई तो एक दिन वो हॉस्पिटल गई, उसने अपने चेकअप कराए। तो जब उसका अच्छे से चेकअप हुआ, उसकी बॉडी में इन्फेक्शन हो गया था। उसकी जो पेट की जो नली है जिसको हम बड़ी आंत कहते हैं, उसमें उसको इन्फेक्शन हो गया था और इन्फेक्शन उसका बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, बहुत सीरियस होने लग गया था, जिसका ऑपरेशन बहुत ही जल्द कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो उस लड़की का ऑपरेशन हुआ और जो उसको इन्फेक्शन हुआ था जो बहुत ज़्यादा सीरियस हो जाता अगर उसका ऑपरेशन ना होता। उसका ऑपरेशन बहुत ही जल्दी में किया और जिससे वो लड़की आज बिल्कुल ठीक है। अदरवाइज़ अगर वो लड़की डॉक्टर के पास नहीं जाती और उस इन्फेक्शन का पता नहीं लगता तो वो इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता, जिससे बहुत ही ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम हो सकती थी और वो इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता जिसकी वजह से उसका इलाज भी नहीं हो पाता और इनकी जान तक खतरे में आ सकती थी। तो पहले जब ये slate pencil खाती थी तब इनको कुछ भी प्रॉब्लम अपने शरीर में नहीं लगती थी, लेकिन एक टाइम ऐसा आ गया जब इनके शरीर में प्रॉब्लम होने लग गई और इनको पता लग गया कि इसको खाने से क्या हो सकता है। तो मैं आप लोगों को भी बस यही कहना चाहता हूँ कि इससे प्रॉब्लम्स होती है, ऐसा नहीं है कि इससे प्रॉब्लम नहीं होती, इससे प्रॉब्लम होती है और हंड्रेड परसेंट होती ही होती है। तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि अगर आप हर दिन एक slate pencil खाते हो पचास साल तक, पचास साल कम नहीं होते, बहुत ज़्यादा होते हैं, तो आपके शरीर में ना इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, बहुत ही सीरियस हो जाएंगे। और जो भी आप slate pencil खाओगे वो अंदर बहुत ज़्यादा जमी होगी, जिससे आपका ना जितना भी सिस्टम है वो सारा ख़राब हो जाएगा। आपके जितने भी ऑर्गन है वो सारे ख़राब हो जाएंगे, आपका डाइजेशन हद से ज़्यादा ख़राब हो जाएगा, आपके शरीर में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी आ जाएगी और इन्फेक्शन इतने ज़्यादा बढ़ जाएंगे, इतने ज़्यादा सीरियस हो जाएंगे कि आप उसका इलाज भी नहीं कर पाओगे। ये जो इन्फेक्शन होते हैं, जो हमारी बॉडी में इन्फेक्शन होते हैं, इनका अगर टाइम पर इलाज कर दिया जाए तब ये ठीक हो सकते हैं, अदरवाइज़ इनको ठीक करना नामुमकिन हो जाता है। और या तो फिर ऑपरेशन करना पड़ता है जल्दी जल्दी, अगर ऑपरेशन भी टाइम से पहले कर लिया जाए तब वो उससे ठीक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अदरवाइज़ कुछ ऑपरेशन ऐसे भी है कि ऑपरेशन करने के बाद भी कुछ लोगों की जान चले गई है। तो मैं आप लोगों को बस यही कहना चाहता हूँ कि अगर आप चार सालों तक हर दिन एक slate pencil खाते हो तो इससे आपकी ना जो कंडीशन होगी बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी होगी। सबसे पहले आपके दांत बिल्कुल ही सड़ चुके होंगे, आपके दांतों में कीड़े लगे होंगे और आपके जो दांत है ना हद से ज़्यादा ख़राब हो चुके होंगे, जिससे आप खाना भी नहीं खा पाओगे। आपकी जीभ बिल्कुल White रहने लग जाएगी और आपको ना किसी भी चीज़ में टेस्ट नहीं आएगा। आप कुछ भी खाओ, आप खाना खाओ या कुछ भी खाओ, आपको किसी भी चीज़ का टेस्ट नहीं आने वाला है और आपकी जीभ पर इससे इन्फेक्शन होने के भी चांसेस हो जाते हैं और इससे आपके गले में भी इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और ये जब आपके पेट में जमता रहेगा जमता रहेगा और आपको बहुत सारी प्रॉब्लम करता रहेगा, जैसे कि इन्फेक्शन, डाइजेशन प्रॉब्लम और भी बहुत सारी ये प्रॉब्लम करते रहेगा। आपका पेट फूल जाएगा, आपके पेट में बहुत ज़्यादा जमी होगी, जिससे आपको रात को बहुत ज़्यादा दर्द लगेगी, दिन को दर्द लगेगी और जो कि बहुत ही असहनीय होती है वो दर्द। और इसके बाद जब ये आपकी किडनी में पहुंची होगी तो वहाँ पर इसने बहुत सारे स्टोन किए होंगे आपको। इससे आपको बहुत सारे किडनी स्टोन्स भी होंगे, जिसका सिर्फ एक ही इलाज है, ऑपरेशन। ऑपरेशन करने के बाद ही किडनी स्टोन बाहर निकाले जा सकते हैं, अदरवाइज़ ये ऐसे ही बाहर नहीं निकलते हैं। और मैं आप लोगों को बता दूं कि ये बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकता है। सबसे मेन जो डेंजरस होता है वो होता है इससे होने वाले इन्फेक्शन, क्योंकि आप लोगों के पेट के अंदर इससे इन्फेक्शन होते हैं, अंदर के ऑर्गन्स में इन्फेक्शन होते हैं, जिनको ठीक करना ना बहुत मुश्किल हो जाता है। अगर आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं आता तो आप किसी डॉक्टर से पूछ सकते हो कि इन्फेक्शन होने के बाद क्या बुरे हालात होते हैं, और इन्फेक्शन ठीक इतनी आसानी से भी नहीं होते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। जैसे कि मैं आप लोगों को एग्जांपल दे दूं, जो लोग बहुत ज़्यादा शराब पीते हैं उनकी ना किडनी डैमेज हो जाती है, तो डॉक्टर उनको एक ही सलाह देते हैं कि अगर वो शराब छोड़ेंगे तभी वो ठीक होंगे, अदरवाइज़ उनकी जान तक को खतरा हो सकता है। और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके किडनी डैमेज हुई है और लीवर डैमेज हुआ है शराब पीने की वजह से, और उसके बाद जब उन्होंने छोड़ा है, करीबन एक साल तक वो शराब पीना छोड़ा है, उसके बाद जाकर वो ठीक हुए हैं, पूरी तरह से ठीक हुए हैं। तो इसको छोड़ना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आप लोग पचास साल तक खाते रहो और उसके बाद इसको छोड़ो, उसके बाद आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो चुकी होगी, तब आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो चुकी होगी, क्योंकि पचास साल में आप लोग खुद ही इमेजिन कर सकते हो कि इससे कितनी बड़ी प्रॉब्लम्स आप लोगों को हो चुकी होगी। और उसके बाद अगर आप इसको छोड़ भी देते हो तब भी मुझे नहीं लगता कि आप लोग ठीक हो पाओगे, क्योंकि वो प्रॉब्लम ही इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी होगी जिससे आप लोग इतने आसानी से ठीक नहीं होंगे। तो मेरा कहना आप लोगों के लिए बस इतना ही है कि प्लीज़ इसको मत खाओ, इससे प्रॉब्लम्स होती है। आप लोग चाहे दस दिन खाओ, बीस दिन खाओ, एक साल खाओ, दो साल खाओ, दस साल खाओ या पचास साल खाओ, इससे प्रॉब्लम होती ही होती है। मुझे पता है कि इसकी क्रेविंग बहुत ज़्यादा होती है, जिसके ऊपर कंट्रोल करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन अगर आप लोग अपने ऊपर कंट्रोल कर लेते हो तो आप एक हेल्दी लाइफ जी सकते हो। आप इसकी जगह कुछ और खा सकते हो। जब भी आपको क्रेविंग होगी तो आप अपना मन पसंदीदा कुछ खा सकते हो, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। लेकिन इसको मत खाना और अपने ऊपर कंट्रोल करना, ये बहुत ज़्यादा डेंजरस है। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ आ चुका होगा कि मैं इस वीडियो से आपको क्या समझाना चाहता हूँ। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर से लाइक करके रख दो और नीचे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके रख दो। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके रख दो। और नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में अपने सेकंड चैनल का भी लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पर क्लिक करके मेरे सेकंड चैनल पर जा सकते हो और वहाँ पर आप लोग वो स्टोरी वाली वीडियोज़ देख सकते हो जो इस चैनल से डिलीट हुई है। तो आप लोग ज़रूर से उस चैनल पर जाकर वो वीडियो देख सकते हो और उस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके रख देना।
और नीचे आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि आप लोगों को आज की वीडियो कैसी लगी और जो भी मैंने बताया क्या वो सही है या गलत, और आप लोगों को क्या लगता है ऐसा हो सकता है या नहीं, आप लोग ज़रूर से मुझे कमेंट करके बता सकते हो। और आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर दो वीडियोज़ आ रही होगी, आप किसी एक वीडियो पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हो और कुछ और नया जान सकते हो।